भगवान महावीर स्वामी की जय। महानुभाव, सारे विश्व में भगवान महावीर स्वामी के सिद्धांतों की परम आवश्यकता है। भगवान महावीर के बताए हुए जो उपदेश हैं, उससे ही विश्व में शांति आ सकती है और दुनिया को चुनना पड़ेगा महावीर या महाविनाश। महाविनाश विश्व की समस्या है और महावीर उसके समाधान हैं। अहिंसा, अपरिग्रह और अनेकांतवाद जैसे मूलभूत सिद्धांतों से इस देश में हम लोग जो हैं खुशहाली ला सकते हैं, समन्वय की कला सीख सकते हैं, आपस में मैत्री भाव पैदा कर सकते हैं। अब हमें अवसर प्राप्त हुआ है भगवान महावीर स्वामी का 2550 निर्वाण महामहोत्सव मनाने का, जो कि पूरा अहिंसा वर्ष चल रहा है। और मुझे खुशी है हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इस कार्यक्रम का उद्घाटन कर रहे हैं। भारत मंडपम में 21 अप्रैल को प्रातःकाल 8 बजे आप सब लोग भी वहाँ पहुँचे और इस उत्सव के साक्षी बने। महानुभाव, भगवान महावीर स्वामी का महावीर जयंती के दिन ही निर्वाण उत्सव का उद्घाटन एक अद्भुत बात है। हम एक साथ दो कार्यक्रम मनाएंगे, एक तो महावीर स्वामी का जन्म कल्याणक उत्सव और उसी के साथ भगवान महावीर स्वामी का निर्वाण उत्सव। उस दिन हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी भगवान महावीर का जहाँ निर्माण हुआ है पावापुरी, उनका जो क्वाइन है उस क्वाइन का लोकार्पण करेंगे और जो स्मारक टिकट है उसका भी लोकार्पण करेंगे। और इस महोत्सव के आप हम सब लोग साक्षी अवश्य बने। पूरे विश्व में जो जैन समाज है, मैं उनसे आह्वान करूंगा कि आप जन जन तक जाएं और लोगों को बताएं कि क्या जीवन है और क्या जीवन जिया जा सकता है। शांति चाहिए सबको, सबके पास सब कुछ है पर शांति नहीं है, और शांति महावीर के पास आने से हो सकती है। महावीर कहते हैं परिग्रह दुख का कारण है, आडंबर दुख का कारण है। इसे जितना जोड़ोगे उतने ही दुखी रहोगे और जितना इसे त्याग करोगे उतना ही सुखी रहोगे। हम अपनी आवश्यकता की पूर्ति करें पर आकांक्षाओं की पूर्ति में न लगें, ऐसा भगवान महावीर स्वामी कहते हैं। वो कहते हैं स्वयं भी जियो और दूसरों को भी जीने दो। यदि आपका वैभव बढ़ रहा है इसका मतलब आप दूसरों को नहीं जीने दे रहे हैं, उनका अधिकार छीन रहे हैं। तो इसलिए हमें अपने पड़ोसी का, अपने समाज का, अपने देश में रहने वाले हर वर्ग का ध्यान रखना चाहिए और सब में एक समदृष्टि भाव लाना चाहिए, जिससे सभी लोग खुशी रहें, प्राणी मात्र जो है आनंद में रहे और उनको सुख मिले, ऐसी भावना लाना चाहिए। महावीर स्वामी कहते हैं हम सब लोगों को जो है अपना भोजन जो है वो शुद्ध रखना चाहिए, क्योंकि आहार शुद्ध से विचार शुद्ध है, विचार शुद्ध से जो हमारे संस्कार शुद्ध हैं और संस्कार से फिर हमारी संस्कृति बसती है। यदि हमारे संस्कार सही नहीं रहेंगे तो हमारी संस्कृति का संरक्षण और संवर्धन नहीं हो पाएगा। हमें अपनी संस्कृति, हमें अपनी प्रगति, सब कुछ को संभाल के रखना है। हम सब लोग आइए मनाते हैं 21 अप्रैल को भगवान महावीर स्वामी की जन्म जयंती के साथ पच्चीस सौ पचासवां निर्वाण महामहोत्सव। अनेक साधु संत और उसमें दिगंबर श्वेतांबर सभी समाज वर्ग के लोग उपस्थित होंगे। और सबसे बड़ी खुशहाली हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जो शुद्ध शाकाहार अहिंसक हैं, अहिंसक हैं और जिनको संस्कृति से प्रेम है, भारतीय संस्कृति से, श्रमण संस्कृति से, वैदिक संस्कृति से जिन्हें अत्यंत लगाव है, ऐसे महान राजा हमारे नरेंद्र मोदी के उसमें उपस्थिति में, गरिमा में उपस्थिति में यह कार्य होने जा रहा है। साधु संत महात्मा सभी होंगे और आप सबकी भी उपस्थिति होगी। आप पहुंचिए, सभी को मेरा बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद। अभी हमारे डॉक्टर मोहन भागवत जी ने भी अभी पीछे मेरे सानिध्य में ही 2550 निर्माण महामहोत्सव का शुभारंभ किया था विज्ञान भवन में। वो भी ऐतिहासिक कार्यक्रम था और उन्होंने कहा था हमारी सत्तर हजार जो शाखाएं हैं पूरे भारत में, वहाँ पर भगवान महावीर के संदेश पढ़े जाते हैं और ये 2550 निर्माण महामहोत्सव एक वर्ष तक हमारी सारी शाखाओं में मनाया जाएगा। ये भी बहुत गौरव की बात है। हमें लगता है कि हम स्वर्णिम भारत की ओर जा रहे हैं, जहाँ पर हर धर्म का सम्मान होता है, हर धर्म को बढ़ावा दिया जा रहा है और लोगों में धर्म की भावनाएं जोड़ी जा रही हैं। हम सब लोग जुड़ें और एक साथ जुड़ करके इस भारत को अच्छा विकसित देश बनाएं, शिक्षित देश बनाएं। इसी भावना के साथ सबको बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद।